বন্ধুরা, কেমন তোমরা সবাই কেমন আছো? আশা করি ভালো আছো। দেখো আজকে আমি কালকে খেলনা নিয়ে এসেছিলাম আমি। এই খেলনার ভিতরে কি আছে? আর এইটা চাপলে এটা খেলনা থেকে বেরোবে। ললিপপ! এই খেলনার ভিতরে ললিপপ আছে। আর এই খেলনা থেকে শুধু উপর এখান দিয়ে না নিচ থেকে করে নিচে লিভারটা টিপতে হবে তাহলে আরো বেশি করে খুলে যাবে। একটা নতুন খেলনা নিয়ে চলে এসেছে তোমার সামনে।
আবার দেখো আবার দেখো শোনা আবার দেখো। কি সুন্দর।
हाय गाइस, आप सब कैसे हो? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। सो गाइस, आज मेरा बेटा आप लोगों से बात किया बंगाली में, आप लोग कुछ समझे। सो गाइस, बेटे का थोड़ा सा शर्म थोड़ा सा कम हो चुका है और फ़िलहाल मैं बना रही हूँ यहाँ पे कुछ आलू का कबाब। तो सो गाइस, आज मतलब ऐसे छुट्टी का दिन रहता है ना, तो घर पे पापा रहता है और पापा कुछ ये सब खाने का बहुत ही वो करते हैं कि मुझे थोड़ा बहुत वो कर दो कि कबाब वगैरह कुछ और पकौड़े वगैरह। तो यहाँ पे देखिए आलू को मैंने उबा, पहले उबाल के उसको मैश करके ना तेल में थोड़ा सा प्याज और फिर हल्दी, लाल मिर्च, नमक उसके साथ मिक्स करके उसके बाद आलू को ऐसे कबाब का शेप दे के और उसमें थोड़ा सा बेसन लगा के इसका कबाब मैंने बना दिया। तो ये कबाब सिर्फ नहीं है, ये पकौड़ा कुछ भी बोलिए, ये कुछ अलग टाइप का। तो ऐसे चीज़ खाना बहुत पसंद करते हैं और ज़्यादा तेल थोड़ा सा दिया था लेकिन तेल थोड़ा सा सूख गया पता है, और मैंने बोला नहीं और तेल नहीं डालेंगे। और फ़िलहाल पापा गए थे मार्केट और ये जो हफ्ते का जो खाने पीने का सामान है ग्रॉसरी, तो वो ग्रॉसरी कर, करके आए हैं। यहाँ पे आटा, मैदा, बिस्किट और फिर डिशवॉश सब कुछ, चावल वगैरह। और यहाँ पे मैं आई हूँ, देखिए पूरा धूल धूल विंटर के सीज़न में देखिए मैंने ना जैसे बहुत दिन से बहुत ज़बरदस्त ठंड पड़ा था तो ये सब करने का मन ही नहीं कर रहा था, तो इसीलिए जैसे एक हफ्ते से ज़्यादा हो जाता है ना तो धूल पड़ जाता है। और ये धूल जब धूल पड़ जाता है ना तो मुझे ना इतना गंदा लगता है कि क्या बताऊँ। लेकिन इतना ज़्यादा ठंड पड़ा था ना तो मुझे काम करने का एकदम ही मतलब टाइम भी नहीं मिल रहा था और फिर करने का मन भी नहीं कर रहा था। सिर्फ जो काम ना करे, जैसे झाड़ू पोछा, खाना, बर्तन, कपड़ा, ये सब रेगुलर का काम है, ये तो करना पड़ेगा। लेकिन अगर ये दो दिन बात करेंगे ना जैसे डस्टिंग वगैरह तो फिर भी चलेगा पता है, लेकिन गंदगी तो एकदम अच्छी नहीं है। गंदगी रहना, गंदा रहना बहुत ही बुरी बात है पता है गाइस। और फ़िलहाल बहुत दिनों के बाद मेरा बेटा आया है आप लोगों के सामने, पता नहीं आप लोग समझे हो या हिंदी में तो वो बात नहीं कर, कर पाता, बंगाली में आप लोगों को बेटे ने बोला कि आप लोग कैसे हो और कुछ मतलब वो लॉलीपॉप वाला एक टॉयज़ ख़रीदा है वही आप लोगों को दिखा रहा था।
और ये देखिए कंप्यूटर वाला जो मतलब टेबल, ये यहाँ पे भी गंदा, मतलब बेटे ने जो जहाँ से मिला उठा उठा के अंदर घुसा घुसा के रखे है। और देखिए, और यहाँ पे ये देखिए, ये जो खेलने वाला जो लैपटॉप है, छोटा था ना तब ये वाला लैपटॉप बहुत ही जिद कर रहा था, तो ये मैंने ऑनलाइन से ख़रीद दिया था। देखिए तो ये फ़िलहाल उसका कोई काम का नहीं है, वो फ़िलहाल और खेलता नहीं है, ऐसे पड़ा रहता है। तो इस, ये भी धूल वगैरह पड़ चुका है, इसको भी थोड़ा सा साफ़ कर लेंगे। और ऊपर देखिए ये ये जो दुपट्टा ओढ़ के ना यहाँ पे रखे ना, यहाँ पे कुरान शरीफ है। सो गाइस ये धूल वगैरह साफ़ कर लूँगी। फिर उसके बाद वो जो शोकेस है ना जिसमें जैसे सब चीज़ रहता है, शीशा वगैरह है, वो भी साफ़ कर लूँगी। और गाइस छुट्टी का जब दिन रहता है ना तब काम और भी ज़्यादा रहता है, जैसे पापा घर पे रहते बेटा रहते, तो फिर भी मुझे इतना गंदा और थोड़ा सा ठंड कम पड़ा तो मैंने बोला चलो झटपट ये सब थोड़ा सा थोड़ा सा साफ़ कर लेती हूँ, क्योंकि मुझे ना गाइस गंदगी में मुझे एकदम पसंद नहीं है। और मेरे बेटे को ना ये जो ये धूल मिट्टी से ना एलर्जी है। और यहाँ पे देखिए ये शीशा भी थोड़ा सा गंदा हो चुका था, ये शीशा को भी थोड़ा सा ग्लास क्लीनर से थोड़ा सा इसको साफ़ कर लूँगी। और फिर देखिए अगल बगल में जैसे कुछ ये वो रखती हूँ ना, उधर भी धूल मिट्टी पड़ गया। तो देखिए ये देखिए कितना धूल है। तो गाइस इसको उतार के इसको पोछा वोछा लगा लेंगे, इसको पोंछ लेंगे, अच्छी तरीके से साफ़ कर लेंगे। तो यही बात है कि ज़िंदगी में हम लोगों को अच्छी तरीके से जीने के लिए साफ़ सफाई भी ज़रूर चाहिए गाइस। साफ़ सफाई गंदगी में ना, हाँ इंसान तो जी सकता है, लेकिन इंसान इंसान ना स्वस्थ नहीं रह सकता। गंदगी में इंसान जी सकता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है कि गंदगी, गंदा खाना गंदा पहन के लोग तो जी सकते हैं, लेकिन इंसान को अच्छा स्वस्थ रहे रहने के लिए ना थोड़ा सा सही धूल मिट्टी थोड़ा सा देख के ही खाना या पहनना या रहना चाहिए। सो गाइस देखिए मेरी चूड़ियों का रैक यहाँ पे, इसमें भी प्लास्टिक मैंने लगा रखा है, तो इसमें भी थोड़ा सा धूल पड़ा था। तो ये चूड़ियाँ तो फिर कोई काम की नहीं है, क्योंकि हस्बैंड के डेथ के बाद फ़िलहाल अब फिर उसकी तो बात नहीं है कि पहन नहीं सकते, पहन तो सकते हैं, लेकिन लोगों का तो बहुत, लोगों का बहुत सारा बातें हैं ना। हाँ बातें मैं किसी का परवाह नहीं करती हूँ, मुझे पता है कि कोई कुछ भी बोले, कोई, क्योंकि लोगों का मुँह है बोलेगा, लेकिन फिर भी पन, पहनने का भी मन नहीं होता और किसी को देने का भी मन नहीं होता, पता है। कभी कभी जब दिल करता है देख लेती हूँ, थोड़ा सा साफ़ सफाई कर देती हूँ, तो खुद का चीज़ है, रहने दो। तो यही बात है। और फ़िलहाल देखिए यहाँ पे भी ये सब बोतल वगैरह, इसमें भी थोड़ा सा धूल पड़ा है, तो इसको भी अच्छी तरीके से पोंछ लेंगे, साफ़ कर लेंगे इसको। और ये देखिए पूरा भरा हुआ है मेरा जो जो नेल पॉलिश जो रिमूवर है ना वो, लेकिन फ़िलहाल कोई काम का नहीं है, क्योंकि इस्लाम अपनाने के बाद क्योंकि नेल पॉलिश तो पहनना नहीं है। तो गाइस ये देखिए वो पूरा बेकार हो चुका। और फ़िलहाल ये देखिए, ये मैंने ऑनलाइन से ख़रीदा, लेकिन ये नहीं पहन सकती क्योंकि हस्बैंड के डेथ से कुछ दिनों इस दिन पहले ही, जैसे हस्बैंड स्वस्थ थे ना तब मैंने ख़रीदा था, लेकिन ये मैं नहीं पहन सकती क्योंकि सब बोलते हैं नहीं पहनना चाहिए, तो रखो यहाँ पे रख दिया, तो मम्मी को अगर अच्छा लगे तो मम्मी पहन लेगी। तो देखिए, और ये पूरा मैंने साफ़ कर लिया, साफ़ करके इसको सही सही तरीके से समेट दूँगी। तो गाइस यही बात है कि हम जैसे जितना साफ़ सफाई का ख्याल रखेंगे ना, हम इतना ही स्वस्थ रहेंगे। और फिर जैसे बच्चे का घर होता है ना, बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा धूल मिट्टी से बीमार होता है, जैसे खांसी, सर्दी, जुकाम, ये सब कुछ ना और धूल मिट्टी से ही होता है। विंटर में ज़्यादा धूल होता है, पता है, जैसे नॉर्मल सीजन में इतना धूल नहीं होता है, क्योंकि विंटर में ना बारिश कम होती है, होती है लेकिन बहुत कम होती है, इसीलिए ना धूल ना बहुत ज़्यादा होता है। जैसे आप घर पे रहते हो, आपका घर में विंडो वगैरह बंद रहता है, लेकिन फिर भी धूल आता ही आता है। विंडो बंद है फिर भी कहाँ से धूल आ जाता है पता नहीं। यही इसीलिए ना धूल साफ़ करना, धूल मिट्टी ये साफ सफाई बहुत ज़रूरी है गाइस, शरीर के लिए ना बहुत ही। ये सब गंदा रहेगा ना तो गंदा चीज़ सेहत के लिए अच्छी बात नहीं है। इंसान, हाँ इंसान तो धूल में भी रह सकता है ज़िंदा, धूल में भी। हाँ मुझे लगता है कि मैं फटा हुआ कपड़ा पहनूँ, लेकिन फिर भी कपड़ा साफ सुथरा सुथरा हो। मैं, मेरा टूटा फूटा सामान सही है, कुछ अच्छा हो या ना हो, मेरे घर में टूटा फूटा है तो वो भी सही है, लेकिन वो साफ़ सुथरा होना चाहिए। टूटा फूटा सामान भी गंदा पड़ा रहे, मुझे ये पसंद नहीं है। हाँ अमीर लोगों की बात अलग है, उन लोगों का हर डे एवरी डे डस्टिंग होता है, लेकिन गरीब लोगों के घर में तो डस्टिंग करने वाला कोई बंदा नहीं होता, खुद का डस्टिंग खुद करना पड़ता है। लेकिन हाँ पता है कि बहुत सारा काम है हम लोगों को, लेकिन हर हफ्ते में एक दो दिन टाइम निकाल के करना पड़ेगा। और देखिए पूरा मैंने साफ़ कर लिया, अंदर वाला देखिए थोड़ा सा बिखरा हुआ है। मेरा बेटा जैसे दोपहर मतलब सुबह साफ़ करूँगी ना, शाम को जाके देखते कि इधर का सामान उधर, उधर का सामान उधर। और बच्चे जिस घर में रहते ऐसे ही करते हैं। और फ़िलहाल छुट्टी का दिन है तो पापा तो घर पे है, तो बेटा भी है, तो आज चिकन तो बनेगा ही, तो इसीलिए। और मैंने ना अंदर वाला जो सामान है उसको समेटा नहीं, क्योंकि वो अगर समेटने के लिए जाते तो थोड़ा सा देर हो जाता, तो फिर खाना वाना लेट हो जाता, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे चढ़ा दिया खाना। और यहाँ पे मैं बना रही हूँ चिकन, तो यहाँ पे चिकन आलू का झोल बनाऊँगी। और फिर थोड़ा सा हमारा जो छत में जो प्लांट्स वगैरह है ना, तो उसमें थोड़ा सा मेथी साग, थोड़ा सा पालक और थोड़ा सा वो क्या कहते हैं उसको, हाँ पालक, मेथी और थोड़ा सा पिरिंग साग कहते वही सब साग को ना एक साथ एक इकट्ठा करके ना फिर उसके बाद उसी साग को मैं फ्राई कर लूँगी। और गाइस बेटे, बेटा तो चिकन नहीं खाएगा, उसके लिए चिली चिकन बनाना पड़ेगा। और फिर पता है इस खाना भी बहुत सारे लोग होता है, जैसे आलू आलू में कितना कलर रहता है ना तो फिर भी आलू को भी अच्छी तरीके से नहीं धोता जैसे आलू में वो कलर रहता है, फिर वही आलू सब्ज़ी बना लेता है। तो गाइस फिर देख के ना, अगर वो बंदा अगर खाना भी दे कि ये खाओ, खाने का मन नहीं करता, क्योंकि गंदा खाना, गंदा रहना, जिन हाँ इंसान तो रह सकता है गंदा पहनना, गंदा पहन के भी रह सकता है, गंदा खा के भी रह सकता है और गंदे जगह पे भी रह सकता है, कुछ नहीं होगा हाँ लेकिन तबीयत ख़राब होगा। गंदी जगह पे गंदा खा के इंसान तो जी सकता है, लेकिन तबीयत जब ख़राब होता है ना, तब पता चलता है। इसीलिए ना हाँ मैं हूँ का मतलब थोड़ा सा सांवली, मेरा स्किन कलर है थोड़ा सा काला, लेकिन फिर भी मैं मैं काली हो सकती हूँ, लेकिन मैं गंदी पसंद नहीं करती हूँ। मेरा खाना, मेरा मतलब साफ़ सफाई थोड़ा सा साफ़ सुथरा और मेरी मम्मी के साथ इसीलिए हम कभी कभी लड़ाई हो जाता है। जैसे मम्मी बोलती है कि जैसे बर्तन धो के रखे हैं, प्लेट वगैरह धो के रखे हैं और जब खाना परोसते हैं ना, तब उसकी, उस टाइम पे फिर दोबारा धोती हूँ। और मम्मी बोलती कि ये तो धुला हुआ बर्तन है, क्यों धो रहे हो? मैं बोलती हूँ कि अगर उसमें कीड़ा मकोड़ा आए या कुछ धूल मिट्टी आए तो अगर उसके ऊपर से गए तो इसीलिए ना मैं खाने से पहले बर्तन को धो के तब मैं उसके बाद खाना सर्व करती हूँ। तो मम्मी बोलती हाँ तुम्हारा बहुत ही ज़्यादा वो है, जैसे तुम बहुत वो करते हो, गंदगी गंदगी करके चिढ़ते हो। हाँ कभी कभी मम्मी के साथ लड़ाई हो जाता है तो क्योंकि मुझे पता है कि इंसान को ना जैसे खाने से पह मतलब जैसे रहन सहन से, गंदगी से बहुत बीमारी होता है, पता है गाइस। तो मेरी माँ समझती नहीं है, इसीलिए मम्मी मम्मी के साथ कभी कभी ये सब लेके होता है। और फ़िलहाल बेटी के लिए यहाँ पे चिली चिकन बना रही हूँ और फिर आज लंच में यही सब बना है। और फिर गाइस रात को ना इतना देर हो जाता है, पढ़ाई का एक प्रेशर होता है ना, जैसे एग्ज़ाम चल रहा है, बेटे का एग्ज़ाम है तो शाम से लेकर रात को दस ग्यारह बजे तक पढ़ाई कराना पड़ता है, क्योंकि कोई तो और नहीं है कि हेल्प करे, मैं ही तो करवाती हूँ और मैं फिर इस टाइम पे पूरा साल नहीं कर पाती हूँ, इतना टाइम नहीं दे पाती हूँ, लेकिन इस टाइम पे थोड़ा सा ज़्यादा ही टाइम देती हूँ एग्ज़ाम के टाइम पे। और फिर कभी कभी जब फुर्सत मिलता है तो मम्मी के साथ वो लिफाफा बना लेती हूँ और फ़िलहाल एग्ज़ाम के टाइम पे नहीं फुर्सत मिलता। सो गाइस आज का वीडियो यहाँ पे ख़त्म करती हूँ, मिलते फिर अगले ब्लॉग में। Bye bye guys.